जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम AJITSINGH है और ये मेरा चैनल है Dadda Ki Khari Khari। आज सुबह मैंने एक वीडियो बनाया, उसका टाइटल दिया कि Dhruv Rathee और Rahul Gandhi जी के झूठ का पर्दाफाश। उसमें मैंने एक बात कही कि राहुल जी देख लो, मैंने आपको आपसे ऊपर ध्रुव राठी को रख दिया है, मतलब आपकी इतनी भी क्रेडिबिलिटी नहीं रही देश में, समाज में। तो यार झूठ तो कायदे से बोलना सीख लो। ध्रुव राठी कम से कम झूठ तो अच्छी, मतलब थोड़ी तैयारी करके बोलता है, उसकी झूठ को आप आधा घंटा सुन सकते हो। तो अब उस पर शुरुआत के एक डेढ़ घंटे में करीब 170-80 कमेंट आए हैं। और मज़े की बात क्या है कि एक आदमी ने भी ये नहीं कहा है, 180 कमेंट्स में एक आदमी ने भी ये नहीं कहा कि आपने हमारे राहुल जी को झूठा कैसे बोला, प्रूव करो, ऐसे कैसे बोल दिया हमारे राहुल जी को झूठा। एक ने भी राहुल जी के लिए कुछ नहीं कहा, बोला हाँ वो तो है ही बेकार। हाँ, ध्रुव राठी के पक्ष में बहुत कमेंट आए हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे कैसे आपने ध्रुव राठी को झूठा बोल दिया, ऐसे आप, आप तो भक्त हैं। अरे मैंने कहा यार मैं भक्त वक्त की बात छोड़ो, हमने जो फैक्ट्स दिए ना यार उनको काउंटर करो। हमने ये कहा है कि नया विस्टा डेवलपमेंट Redevelopment project देश के लिए, इस देश के लोकतंत्र के लिए, हमारे लिए क्यों जरूरी है। तो एक तो हमने ये तर्क दिए हैं, अगर हमने कुछ झूठा गलत कहा है तो वो तर्क हमारे झूठे सिद्ध करो कि नहीं आप ये झूठ बोल रहे हो। वहां पे 5-7 पॉइंट है मेरे। उसके बाद लोगों ने कहा कि आपने ध्रुव राठी को कैसे झूठा बोल दिया। मैंने कहा यार ये कोई तर्क होता है। राठी जी ने एक तर्क दिया है कि गवर्नमेंट ने विस्टा डेवलपमेंट करना है नहीं करना है, नई Parliament बनानी है कि नहीं बनानी, नया सेक्रेटरीट बनाना है कि नहीं बनाना, PMO House को उसी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में बनाना है, ये पब्लिक से नहीं पूछा। अरे भैया किस पब्लिक से पूछ ले भाई, हमारे देश की पब्लिक ये तो आज तक डिसाइड कर पाई, कर नहीं पाई कि संडास घर में बनानी है कि नहीं बनानी, या खेत में जाना है लोटा लेके। खैर दूसरा है जी, वो 80 एकड़ का एक लोग टहलने जाते थे, वो टहलने की जगह दिल्ली में कम हो जाएगी। तो जो आर्किटेक्ट प्लानर थे उन्होंने कहा ऐसी कोई जगह वह नहीं कम हो रही। वो कहते जी इतना बड़ा पत्थर का स्ट्रक्चर आप खड़े कर दोगे दिल्ली में और उससे इको फ्रेंडली नहीं है जी, उससे एनवायरनमेंट को नुकसान होगा। जैसे दिल्ली में पहले कम बिल्डिंग्स हैं, ये जो दिल्ली बिल्डिंग्स की भरी पड़ी है उनसे आपको एनवायरनमेंट का नुकसान नहीं हो रहा। चार सरकारी बिल्डिंग्स बन जाएगी जहां से गवर्नमेंट चलेगी, जहां से देश चलेगा, वो चार बिल्डिंग बन रही है तो आपको अब जो है एनवायरनमेंट सूझ रहा है। कहता साहब ये बहुत रे बेकार के तर्क हैं। ध्रुव राठी जी ने भागते भागते, एक आदमी ना होता है खड़ा होकर बैठ के कायदे से झूठ बोलता है, एक आदमी होता है ना लंगोटी वोटी उठा के फिर भागते हुए झूठ बोलता है। उन्होंने एक बहुत शानदार झूठ बोला जी कि वो यू यूएसए की जो उनकी sansad bhawan है वो तो सत्रह सौ कुछ की बनी है, और इंग्लैंड वाली जो है वो अठारह सौ कुछ की बनी है, और इटली वाली पंद्रह सौ कुछ की बनी है, और साउथ अफ्रीका वाली अठारह सौ कुछ की बनी है, उनके भी तो काम चल रहे हैं, तुम भी चला लो। अगर यूएसए जो है वो सत्रह सौ कुछ की बनी बिल्डिंग से काम चला सकता है तो तुम भी चला लो। बस ये भाग, ये बोल के वो भाग गए जी। तो मेरे से लोगों ने पूछा कि आपने ध्रुव राठी को झूठा कैसे बोल दिया? मैंने कहा भैया ऐसे कह देने से काम चल जाता है क्या कि इंग्लैंड में तीन सौ साल पुरानी संसद से काम चल रहा है, तुम चला लो। कैसे चल रहा है, हम कैसे मान लें कि इंग्लैंड में, अब इंग्लैंड की जो sansad bhawan है उसकी स्टोरी मेरे से सुन लो। ध्रुव राठी जी ने इतनी वो कहते हैं Dhruv Rathee comes with facts. अरे भैया ध्रुव राठी बहुत बड़ा यूट्यूबर है, उसके पाँच लाख व्यूज आते हैं घंटे में एक दिन में, उसके पास दस लोगों की रिसर्च टीम है। मेरा पंद्रह दिन पुराना चैनल है, मेरे को अभी एडिट करना नहीं आता वीडियो, पर फैक्ट्स पूरे जुटाता हूं, अकेले काम करता हूं, मेरे पास टीम नहीं है, पर फैक्ट्स में कभी मैं मार नहीं खाता। तो भैया ऐसा है, ये जो इन, ये कह रहे हैं ना कि तीन सौ साल पुरानी संसद से अगर इंग्लैंड काम चला सकता है तुम भी चला लो। भैया इंग्लैंड के संसद की कहानी मेरे से सुन लो, सिर्फ पांच मिनट में सुना दूंगा। ग्यारहवीं शताब्दी में किसी ने महल बनाया था, उसको बोलते हैं पैलेस ऑफ वेस्टमिंस्टर। तो जहां पैलेस बनाया था किसी राजा रूजे ने बनाया था, वहीं उसी के बगल में वेस्टमिंस्टर एबे बना दिया था। आपने अगर क्राउन सीरियल देखा है तो उसमें रानी रोनी जब मर जाती है ना, तो उनको जो जिस चिड़ियाघर में, वो सॉरी चिड़ियाघर में नहीं, गिरजाघर में दफन करते हैं, उसका नाम है वेस्टमिंस्टर एबी। क्राउन देख लेना। तो वो उसी के बगल में वो, और टेम्स नदी के किनारे ही है, बहुत प्राइम लोकेशन पे उन्होंने ये महल बनाया था। फिर धीरे धीरे जो है अब उसी महल में वो अपने दरबार दरबूर लगाता था, वही दरबार आगे चल के जो है इनकी संसद बन गई, इसमें डेमोक्रेसी घुसेड़ दी इनने, और वहीं पे फिर उसी में वो उनकी संसद चलने लग गई। तो साहब उससे काम चल रहा था। फिर वो कई बार वो आग लग गई उसमें, कई बार उसमें भूकंप आ गए, मतलब दुनिया भर के उसमें डिस्ट्रक्शन होती रही, बनती रही, फिर उजड़ गई, फिर बन गई, फिर उजड़ गई, फिर बन गई। ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर उन्नीसवीं सदी तक ये चलता रहा। खैर उसमें कई बार वो कई बार जली, कई बार उसमें भूकंप भूकंप से भी पता नहीं, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम आई उसमें। खैर इतिहास की बातें हैं सब। फिर साहब ये प्रेजेंट जो इनकी बिल्डिंग थी ये थी, इसमें इनकी संसद चलती थी। एक हाउस ऑफ कॉमन्स था, एक हाउस ऑफ लॉर्ड्स था, और जो बाकी होते हैं। तो तब 1834 में इसमें आग लग गई। फिर इन, एक, एक, एक तो इनकी बिल्डिंगों में आग बहुत लगती है, वो कारण है लकड़ी ही बनाते हैं ना, ठंड वंड बहुत ज़्यादा होती है ना वहाँ पे, तो पत्थर वत्थर की कम होती है उसमें। पत्थर के साथ अगर पत्थर यूज़ होता भी है तो अंदर यूज़ होता है, पत्थर के ऊपर लक्कड़ बहुत होती है, और लक्कड़ की उनके पास इफरात लकड़ी है, इसलिए सारी बिल्डिंग्स जो है वो उसमें बहुत ज़्यादा लकड़ी यूज़ करते हैं। तो भैया आग लग गई, तब कौन सी इतनी फायर ब्रिगेड थी, खैर चलो जल जुला गया, आधा जल गया आधा बचा लिया, कैसे भी चलो। अट्ठारह सौ चौंतीस में आग लगी, उसको ठीक ठाक करने लग गई है जी। 1870 में वो बन के तैयार हुआ, 35 साल में। ताजमहल 20 साल में बन गया था। खैर जी 1870 में वो उसमें संसद उनकी चलने लग गई, चलता रहा काम। फिर सब 20वीं सदी आ गई, फिर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया, फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर हो गया। सब सेकंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ कि जर्मनी ने इनका वो sansad bhawan जो है ना, वेस्टमिंस्टर पैलेस, वो बम से उड़ा दिया, और और थोड़ा बहुत नहीं उड़ाया, कायदे से उड़ा दिया। तो सब उसमें हाउस ऑफ कॉमन्स फिर उड़ गया, और भी बहुत सारा नुकसान हुआ। तो सब उसी में किसी तरह चल भाई हम तेरे यहाँ बैठ के मीटिंग कर लें क्या, ऐसे कर कुरा के थोड़ी किराए पे ले ले, तो कर कुरा के ये काम चलाते रहे। और उसको इन्होंने रिपेयर किया 1941 से लेके 9 साल में, 1950 में इनका 9 साल में रिपेयर हुआ। खैर रिपेयर हो गए, वो तैयार हो गई। तो 1950 से 1975 तक ये उसमें काम करते रहे। फिर यार इनको लगा कि 1975 में जगह ही नहीं है, कैसे काम होगा, पुराना महल बना हुआ, महल तो महल की तरह बने होते हैं। तो साहब इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स के जो हमारे एमपी, उनके जो एमपीज थे, उनके लिए ऑफिस स्पेस बिल्कुल नहीं था। वो भी हम बैठे कहाँ, बात कहाँ करें, काम कहाँ करें। तो उन्होंने बगल में एक नॉर्मन शॉ बिल्डिंग थी, वो किराए पे ले ली। राठी साहब, ब्रिटेन की संसद भाड़े के कमरों में चलती है अठारह सौ उन्नीस सौ पचहत्तर से। काम चला लो, उनका चल रहा है, तुम भी चला लो। कनाट प्लेस पे कमरे ले लें क्या किराए पे, खैर छोड़ो। सब उसके बाद बोला जी नॉर्मन शॉ बिल्डिंग में इन कमरे किराए पे ले लिए। फिर वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स बोले यार जगह तो हमारे पास भी नहीं है। तो बगल में एक कस्टम बिल्डिंग थी, सन ये 2000 की बातें हैं। तो साहब भाड़े की बिल्डिंग में संसद का आधा काम होता था, आई समझ में। उसके बाद अब 2000 से लेकर 2012 तक इनका काम किसी तरह घिसट के रो धो के चलता रहा। सब 2012 में उस पुराने खंडहर भवन में तो सब एक कमेटी बैठी, उसने कहा कि इसको भाई दोबारा बना लो, ये जगह जगह चूता है, इसमें दुनिया भर की प्रॉब्लम्स हैं, चूहे इसमें घूमते हैं, सीलन की इसमें भयंकर प्रॉब्लम है, इसमें पानी की लीकेज होती है, इसमें बिजली की कनेक्शन कायदे से नहीं है। कहते कहने का मतलब दुनिया भर की इसमें दिक्कतें, इसको दोबारा बना लो। तो साहब एक दोबारा बना लो तो अब कैसे बना लो? संसद उसमें काम करती रहे, मतलब बगल वाले कमरे में मिस्त्री लगा है, ठक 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 ठक, यहां पे संसद चल रही है। ऐसे बनानी है, अगर ऐसे बनानी है तो 7.1 बिलियन पाउंड खर्च होगा। 7.1 बिलियन सर पाउंड पता है कितना होता है? बहत्तर हजार एक सौ करोड़ रुपया में रिपेयर होगी ब्रिटेन की संसद की, और उसमें 30% कमीशन नहीं था। आई समझ में? तो उन्होंने कहा यार ये तो बहुत महंगा सौदा, और 6 साल में रिपेयर होगी और बहत्तर हजार एक सौ करोड़ रुपया अगर पाउंड में जोड़ेंगे तो 7.1 बिलियन पाउंड्स खर्च होंगे। ऐसा ही है कुछ, थोड़ा बहुत प्लस माइनस कर लेना, हो सकता है मेरी कैलकुलेशन में गड़बड़। 103 रुपए का पाउंड है, आई समझ में? तो उन्होंने बोला नहीं यार ये तो बहुत महंगा सौदा है। तो साहब 2016 में एमपीज में बाकायदे वोटिंग हुई। उन्होंने कहा इस जगह को ऐसे इसी में रहते रहो और इसी में काम करते रहो, ये बड़ा महंगा सौदा है, इस जगह को हम खाली करते हैं, कहीं और चलते हैं, भैया इसको तोड़ के दोबारा बनाओ। इसके लिए 2016 में वोटिंग हुई और संसद ने यह तय किया कि हम 2022 में, ये जो अगले साल आ रहा है ना 2022, 2022 में वो अपनी संसद को खाली करके दो काम चलाओ किराए की बिल्डिंग्स में चले जाएंगे। हाउस ऑफ कॉमन्स जो है उसकी बैठक हुआ करेगी रिचमंड हाउस में, और हाउस ऑफ लॉर्ड्स की जो बैठक होगी वो Queen Elizabeth second conference centre में। इन दो जगहों को एक तरह से भाड़े पे लिया गया है। 6 साल संसद वहां चलेगी, तो ये तोड़ के नई बनेगी। सर इसको तोड़ने में 3 साल लगेंगे। 2022 में संसद ये खाली करके चले जाएंगे। अब आओ भाई मिस्त्रियों पहले तोड़ो। सर जी तोड़ के मलबा हटाने में 3 साल लगेंगे। फिर सर पच-, 2025 में इसका निर्माण चालू होगा और 2031 में ब्रिटेन की संसद नई बन के तैयार होगी। राठी साहब और राठी साहब के चेलों, गुरुजी ने कुछ भी कह दिया, चेलों ने ऐसे कान बंद करके सुन लिया, वाह जी वाह गुरुजी, वाह गुरुजी वाह, आपने हमारे राठी साहब को झूठा कैसे सिद्ध कर दिया। तो सर ये तो है आपकी ब्रिटेन की संसद की पोल कि उनका काम चल रहा है तुम भी चला लो। अरे भाई उनका भी नहीं चल रहा काम, हमारा भी नहीं चल रहा। उनने तो पिछले सौ साल में बीस बार रिपेयर करा ली, हमारी में तो सिर्फ एसी वेसी लग गए। पहले कुर्सी तीन सौ थी तो अरे थोड़ी भीड़ी भीड़ी लगा दो भाई कुर्सी, हमने पाँच सौ कर दी कुर्सी। हमारे में सिर्फ sansad bhawan में सिर्फ इतना सा रेनोवेशन हुआ है, कहीं थोड़ा बहुत पानी चू जाता है उसकी रिपेयर हो जाती है, रंगाई पुताई हो जाती है। हमने अपनी संसद कभी तोड़ के नहीं बनाई, उन्होंने पिछले सौ साल में बीस बार बना ली। उनके यहाँ रोज, उनके यहाँ कहते हैं मिस्त्री कभी हटे ही नहीं, काम हमेशा संसद में लगा रहता है। और सुन लो, तंग आ गए, चूहे घूमते हैं हमारी संसद में, चूहे तो नहीं घूमते ना। आप कहते नहीं उनका काम चल रहा है तुम भी चला रहे, जैसे वो बेचारे काम चला रहे तुम भी चला रहे हो, हम क्यों चला लें भाई, हमारी औकात है, हम तो सिर्फ 900 करोड़ में वो रिपेयर करा रहे थे 7.1 बिलियन पाउंड में, हम सिर्फ 900 करोड़ में नई संसद बना के खड़ी कर देंगे, तीन साल में खड़ी कर देंगे, उनकी तो तीन साल में मलबा हटेगा। और सुन लो, और हम 1100 में तुम्हारे नेहरू स्टेडियम का रेनोवेशन नहीं कराएंगे, इसको ए, ये खंबा उठा के यहां से वहां काट दे, वो उधर कर दे, ले आओ जी ग्यारह ग्यारह सौ करोड़ दे दो, नई संसद बनेगी 900 करोड़ में। इसलिए ध्रुव राठी जी कोई ब्रह्मा जी के उनके मुंह से निकली हुई बात नहीं है भैया, बहुत अच्छी बात है, is a very good boy, और कम से कम Rahul Gandhi जी से तो ज़्यादा जानता है, ये तो मैं मानता हूँ भैया। अगर आप लोग को, मैंने आप लोगों की भावनाओं को जरा सी भी ठेस पहुंचाई हो, और अगर कुछ लोग कह रहे कि आपकी हिम्मत कैसे हुई, आपने हमारे ध्रुव राठी जी की तुलना Rahul Gandhi से कर दी, भाई उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मेरे को ध्रुव की तुलना राहुल से नहीं करनी चाहिए थी। I am really sorry अगर आप किसी ध्रुव राठी के भक्त का, और मेरे को कहते हैं आप भक्त हो, अरे मैंने कहा यार तुम खुद ध्रुव राठी के भक्त हो, मैं तो फिर भी बड़े-बड़े लोगों का भक्त हूँ यार। तो भैया मेरा किसी का इरादा दिल दुखा लेने का नहीं था। हाँ, फैक्ट्स बताता रहूंगा, और जिसने जिसने जहां झूठ बोला, अच्छा ये जो मैंने फैक्ट्स बताए इनको तुम झूठ बोल के दिखा दो, आई समझ में? तो भैया आज ये ध्रुव राठी का एक पोल खोल किया, कल फिर करूंगा, इस पे भी तो कमेंट्स आएंगे ना नीचे, उन कमेंट्स का जवाब अगली वीडियो में दूंगा। आज के लिए इतना ही, thank you very much.